दोस्तों, Jaya Prada अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर हमेशा ही सुर्खियों में रही हैं। जया उन एक्ट्रेसेस में से एक रही हैं जिन्होंने अपना फिल्मी करियर काफ़ी कम उम्र में ही शुरू कर दिया था और कई सालों तक लोगों के दिलों पर राज किया। Bollywood के अलावा राजनीति में भी उन्होंने हाथ आजमाया, जहां वो सफल रही है। राजनीति में वो 10 साल तक सांसद रही। बतौर एक्ट्रेस उन्होंने साल उन्नीस सौ उन्यासी में श्री श्री मुवा के हिंदी में रीमेक फिल्म सरगम के जरिए हिंदी फिल्मों में कदम रखा था। अपने 30 साल के फिल्मी करियर में Jaya Prada ने करीब 200 से अधिक फिल्मों में काम किया है। उनकी बराबरी उस समय की सुपरस्टार एक्ट्रेस श्रीदेवी से की जाती थी। हालांकि दोनों एक्ट्रेसेस के बीच की दुश्मनी उस वक्त भी बी टाउन में चर्चा में रही थी। पर्दे पर सबसे खूबसूरत चेहरा बताई जाने वाली Jaya Prada का विवादों से गहरा नाता रहा है। श्रीदेवी से दुश्मनी के अलावा Jaya Prada एक बार अपने को एक्टर को थप्पड़ भी जड़ चुकी है। ये एक्टर कोई और नहीं बल्कि दिलीप ताहिल है, जो कई फिल्मों में विलन की भूमिका निभा चुके हैं। आइए जानते हैं ये दिलीप ताहिल और Jaya Prada से जुड़ा ये किस्सा। भारत टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार एक फिल्म की शूटिंग के दौरान Jaya Prada को दिलीप ताहिल की वजह से काफ़ी शर्मिंदा होना पड़ा था। दरअसल फिल्म में दोनों के बीच कुछ इंटीमेट सीन फिल्माए गए थे। इसके लिए डायरेक्टर और दिलीप ताहिल के बीच बातचीत हो चुकी थी। फिल्म में दिलीप को जया को पकड़ना था, लेकिन शूट जैसे ही स्टार्ट हुआ उन्होंने फ्लो में आकर उन्हें कसकर पकड़ लिया। शुरू में जया ने खुद को छुड़ाने की काफ़ी कोशिशें की, लेकिन बाद में वो बेचैन उठी और गुस्से में आकर दिलीप ताहिल को थप्पड़ जड़ दिया। उस समय सेट पर मौजूद सभी लोग हैरान हो गए थे। इस हरकत के बाद शूटिंग काफ़ी देर तक बंद रही थी। हालांकि दोनों सेलेब्स ने कभी इस बारे में कोई बातचीत नहीं की। Jaya Prada ने अपने फिल्मी करियर में कई हिट एक्टर्स के साथ काम किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा अमिताभ बच्चन और जितेंद्र के साथ उनकी जोड़ी को पसंद किया गया। जया अपनी पहली फिल्म से ही रातों रात स्टार बन गई थी। हालांकि पहली हिंदी फिल्म के बाद उनकी कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर खास कमाल नहीं दिखा पाई थी, लेकिन साल उन्नीस सौ बयासी में आई फिल्म कामचोर के रिलीज़ के बाद उनका सितारा एक बार फिर चमक गया। कामचोर के बाद उन्होंने एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी। मवाली, तोहफा, औलाद और स्वर्ग से सुंदर जैसी फिल्में उनके करियर की शानदार फिल्मों में गिनी जाती है। हिंदी फिल्मों से भले ही Jaya Prada ने दूरी बना ली हो, लेकिन वो अन्य भाषाओं में भी काम करती नजर आती है। वो बंगाली, मलयालम, तेलुगु और तमिल जैसी फिल्मों में अक्सर नजर आती रहती है। पिछले साल वो पंजाबी फिल्म में भी नजर आई थी, जिसमें उनके साथ राज बब्बर की मुख्य भूमिका थी। इसके अलावा 2018 में वो कई तमिल और तेलुगु फिल्मों में नजर आ चुकी है। जया तो Jaya Prada और दिलीप ताहिल से जुड़ा ये किस्से को लेकर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी तमाम इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।